Q7 देखो If the second term of an AP is 13 13 and the fifth term is 25 वर्टिंग 7 देखो तो देखो यह term लिखना आपको आना चाहिए जब second term बोले यानि कि A2 बोले तो A2 की value याँ दे रखे 13 A2 को अप लिखो को कैसे A2 लिखते हैं A plus D तो यानि A plus D की value 13 है इसको equation first माननो 5th term की value 25 है 5th term यानि A5 की value 25 है 5th term यानि A5 की value 25 है तो A5 को कैसे लिखते हैं A plus 4D यह कैसे लिखने हैं पता है ना मैं A N is equal to A plus N minus 1D वाले formula में लिखने हैं तो ऐसे A5 को लिखेंगे A plus 4D अगर A6 होता है A plus 5D तो D मैसे एक कम कर देते हैं तो A plus 4D की value कितनी है 25 तो यह होगी equation first and second अब इस equation first and second को हम solve करके A और D दोनों की value निकाल सकते हैं तो निकालो एक काम करो पहले first minus second करो equation first minus second करो तो A से A कर जाएगा sorry second minus first करो तो second minus first करो जब second minus first करो तो A से A कर गया 40 minus D कितना होता है 3D 25 minus 13 कितना होता है 12 तो यह से D की value आ गयी 4 तो जैसे आपकी D की value 4 आ गई तो इस D की value इस first equation में डालो चाहे second में डालो तो A की value आ जाएगी तो माल लो मैं इस D की value किसी भी में डाल रहा हूँ तो इस D की value माल लो मैं first में तो D की value में अब क्या करना है हमें ni क्या और 256 दाला हे है क्या क्या करना है इसेयं गया ब सुने हमेल ब स्वर्व घदशन दाल तो इन प्लस 6 मेल्यों ऐ त्ते ऐंगे में ही जाना है बोलो समझें आपको, इसमें समझने माली बात यह थी है, गलक जो बच्चे करते हैं, कि जो फिफ्थ तर्म होता है, उसको उनको पताने चलता कि A plus 4D लिखना है, 2nd term जो होता है उसकोन को पताने चलता कि यह विफ्थ term को ए प्लस 4D लिखना है और 2nd term को ए प्लस D लिखना है 7 term को ए प्लस 6D लिखना है यह आपको पता में चीर और हम कैसे करते हैं यह हमारा वही एन टर्म वाले पाम्ले से हमारा वही एन पी जगे लिख देते हैं 7 7-1 हो जाता है फॉम्ले में n-1 करते हैं तो 7-1 हो जाता है तो 6D हो जाता है चल नेक्स देखते हैं I hope समझ आ गया होगा निया तो 2-3 बस लेना और कमेंट सेक्शन में पूश लेना और कुछ भी जिक्कर होगा चल नेक्स देखते हैं जुलनी से